गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन, आप सभी को प्रणाम। विज्ञानमय कोश की साधना, करुणा का जागरण, इस प्रवचन में पिछली बार गुरुदेव ने बताया था, अपना भविष्य हम कैसे जान सकते हैं, कैसे हम पता लगाएं कि हमारा भविष्य अंधकारमय है या सुनहरा है, हमको भावी भविष्य में सफलताएं मिलेंगी या नहीं। और इसका एक ही उपाय है और वो है किसी भी काम को मन से करना, मन लगाकर करना। आइए जानते हैं अब उससे आगे। पूज्य गुरुदेव कहते हैं, मित्रों, कल मैं आपको तीन कोशों की बाबत बता रहा था। ये तीनों के तीनों कोश हमारे स्थूल शरीर से संबंधित हैं। हमारा एक कोश अन्नमय कोश है, जिसके बारे में बता रहा था। अगर आप अन्नमय कोश ठीक रखें तो आपकी सेहत अच्छी रह सकती है और लंबे समय तक आप जिंदा रह सकते हैं। आलस्य और प्रमाद को हटा देने के पश्चात आप किस तरह से दुनियावी सफलताएं पा सकते हैं, इस बारे में मैंने बाटा का हवाला दिया था, हजारी किसान का हवाला दिया था और पिसनहारी का हवाला दिया था। श्रम का देवता जो अपने पसीने की बूंदों के रूप में हीरे और मोती टपकाता रहता है, आप उन हीरे मोतियों को समेट कर रख सकते हो। तो मैं आपको यकीन दिला सकता हूँ कि आप मालदार होकर रहेंगे। जो भी आपकी मालदारी की इच्छा हो, जैसे कि विद्या की दृष्टि से आप मालदार होना चाहते हो तो विद्वान हो जाएंगे। आप पैसे की दृष्टि से मालदार होना चाहेंगे तो पैसे वाले हो जाएंगे। आप शरीर की दृष्टि से मालदार होना चाहेंगे तो सेहत वाले हो जाएंगे। जो भी आप चाहेंगे हो जाएंगे, पर शर्त यह है कि आप शरीर को बर्बाद ना करें, तबाह ना करें। इसको छैनी हथौड़ा लेकर के आप तोड़ने के लिए खड़े हो गए हैं। कृपा कीजिए इसको तोड़िए मत। आप इसको बना नहीं सकते। भगवान ने जो शरीर दिया है आप उस तरीके से तमीज़ से रहिए, होशियारी से रहिए, भले मानुष के तरीके से रहिए। इसको बर्बाद करने पर उतारू मत रहिए। अगर आप ये कर सकते हो तो अन्नमय कोश की साधना हो जाएगी।
महाराज जी, कोई परोक्ष साधना बताइए। बेटे, मैं बता दूँगा। मेरा प्राण क्यों खाता है? नहीं साहब, कोई ऐसी विधि बताइए, कोई ऐसा जादू बताइए जो शॉर्टकट से सिद्धि दिला सके। बेटे, जादू पीछे पूछना, जादू पूछने से पहले ये देख ले कि जो अन्नमय शरीर है, व्यवहारिक जीवन में उसकी उपासना कैसे की जा सकती है। जादू तो जामन है, दूध में जामन डाल देते हैं तो दही जम जाता है। नहीं साहब, आप जामन ला दीजिए। अरे बेटे, तू पहले दूध का तो इंतज़ाम कर। महाराज जी, दही नहीं है तो कैसे जमेगा? अच्छा, तेरे पास दही नहीं है तो मैं और भी तरीके बता सकता हूँ। चांदी की कोई चीज़ ले और दूध में डाल दे, चांदी की वजह से दही जम जाएगा। चांदी ना हो तो फिटकरी का जरा सा टुकड़ा ले ले और बारीक पीस कर दूध में डाल दे तो दही जम जाएगा। बाजार में पंसारी की दुकान पर एक तबाशीर आता है, उसे पीसकर दूध में बुरक दे तो भी दही जम जाएगा। महाराज जी, अगर कुछ भी ना हो तो बेटे ठंडक में रहने दे, तब भी दूध जम जाएगा। अच्छा महाराज जी, ये बताइए कि कोई भी जामन ना लाऊं तो क्या दूध जम जाएगा? बेटे, तू तो जामन के पीछे ही पड़ गया, दूध का इंतजाम नहीं है, दोहनी तेरे पास नहीं है, जमावन है नहीं, फिर क्यों रट लगाए हुए है? जामन बताइए, विधि बताइए, साधना बताइए। मित्रों, साधना ये है कि जिसकी वजह से हम आपको बताते हैं कि हमारे पास जो शक्तियां हैं, जो सामर्थ्य है, जो साधन है, उनका हम ठीक तरीके से उपयोग कर सकें तो बेटे हम निहाल हो सकते हैं। आपको नई चीज़ें पाने की ज़रूरत क्या है? जो चीज़ें पहले से आपके पास हैं, पहले उनका तो इस्तेमाल कर ले। नहीं साहब, चीज़ें दिलवाइए, नया पैसा दिलवाइए। बेटे, हम तुझे नया पैसा दिलवाएंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है, पर पहले ये तो बता कि जो पैसा तुझे पहले से मिलता रहा है उसको तूने खर्च कहाँ किया? बस हम तेरी तमीज़, तेरी औकात, तेरी अक्ल और तेरी पात्रता इस आधार पर आंकेंगे कि तुझे जो मिलता रहा है उसे तूने खर्च कहाँ किया, पहले ये बता। आपको इससे क्या मतलब? हम चाहे जैसे खर्च करें, आप तो बस पैसा दिलवाइए। नहीं, हम नहीं दिलवाएंगे। तू बेकार की बातें करता है, पहले ये बता कि तू इसे खर्च कहाँ करता है। बस हम तेरी तमीज़, तेरी औकात, तेरी अक्ल और तेरी पात्रता इस आधार पर आंकेंगे कि तुझे जो मिलता रहा है उसे तूने खर्च कहाँ किया, पहले ये बता।
नहीं साहब, हम चाहे जैसे खर्च कर सकते हैं। नहीं बेटे, चाहे जैसे नहीं खर्च कर सकते, पैसा पात्रता के हिसाब से मिलता है। गांधी जी को लोगों ने पैसे दिए, उनमें से एक पैसा ज़मीन पर गिर पड़ा। भारी भीड़ थी। गांधी जी ज़मीन पर बैठ गए और ज़मीन की रेत में से उस पैसे को तलाश करने लगे। लोगों ने पूछा, एक पैसे के लिए आप क्यों समय खराब करते हैं? हम आपको दूसरा पैसा दे देंगे, आप चलिए, यहाँ समय खराब होता है। उन्होंने कहा, आपके लिए इस एक पैसे की कीमत कुछ नहीं, लेकिन जिस आदमी ने अपना पेट काट करके इस ज़िम्मेदारी से मुझे दिया था कि मेरे पैसे का सही इस्तेमाल होगा, उसको अब मैं क्या जवाब दूँगा? आप ये बताइए कि जिसने ये समझ कर दिया था कि गांधी इस पैसे का ठीक से इस्तेमाल करेगा और मैं ठीक इस्तेमाल नहीं कर सका, मैंने इसको गुमा दिया, अब मैं उसको क्या जवाब दूँगा? मित्रों, आपको तरह तरह की चीज़ें मांगने से पहले तरह तरह की फरमाइशें करने से पहले ये देखना पड़ेगा कि आप में इतनी तमीज़, इतनी योग्यता और इतनी पात्रता है कि कोई चीज़ भगवान आपको दें तो भगवान की दी हुई चीज़ों का आप ठीक से इस्तेमाल कर सकें। आप अपने हाथ पांव से कमाइए और बिगाड़िए, भगवान से आपको क्या मतलब है? पर नहीं, हम तो भगवान जी से मांगेंगे, सिद्ध पुरुष से मांगेंगे। हाँ, सिद्ध पुरुष और महात्मा भी दे सकते हैं, देवता भी दे सकते हैं, देते हैं और दे रहे हैं। लेकिन कोई ये बताएगा कि क्यों देते हैं? नहीं महाराज जी, आपको इससे क्या मतलब? नहीं बेटे, हमको मतलब है, हम तेरी औकात, तेरा व्यक्तित्व, तेरी तमीज, तेरा ज्ञान और तेरी पात्रता को इस बात से नहीं जान सकते कि तूने क्या कमाया है, लेकिन तूने खर्च कैसे किया है, ये सीधी बात बताओ। तेरे पास जो अक्ल है उसे कहाँ खर्च करना है, अगर ये बात बता देगा तो मैं तुझे नई अक्ल दूँगा। ज्ञान दे दीजिए, आपके गुरु ने तो बहुत ज्ञान दिया है। हाँ बेटे, हमारे गुरु ने हमको बहुत ज्ञान दिया, विद्या के भंडार दिए हैं, लेकिन उससे पहले ये पूछा था कि इस ज्ञान का तू करेगा क्या। जब उन्होंने इस बात का विश्वास कर लिया कि जिस काम में खर्च करेगा तो ज्ञान के भंडार उड़ेल दिए। मित्रों, मैं पैसे की बाबत मैं अपना सबूत अपने गुरु को देता रहा हूँ। हम अपने घर में पाँच आदमी रहे हैं, हम और हमारी धर्मपत्नी, हमारी बूढ़ी माँ जो बानवे वर्ष की उम्र पाकर उस समय मरी जब मैं यहाँ आया।
तीन हो गए और दो हमारे बच्चे, कुल पाँच आदमी थे हम। पाँच आदमियों में से दो सौ रुपये हम मासिक खर्च करते थे। हम गरीब नहीं हैं, हमारे पास दो हज़ार बीघा ज़मीन थी। उसका जब पैसा मिला तो हमने उसे गायत्री तपोभूमि में जमा कर दिया। इससे पहले जब हम घर से आए तो हमारे पास अस्सी बीघा ज़मीन थी, जो पाँच हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से बिकी और उससे चार लाख रुपए आया। उस चार लाख की दौलत को हमने अपने गांव के हायर सेकेंडरी स्कूल में खर्च कर दिया। हम गरीब नहीं हैं, कंगाल नहीं हैं बेटे। हम अभी भी कुछ काम करने लगे, अपनी कलम की नौकरी करने लगे तो हमको दो हज़ार रुपये महीना कोई भी दे सकता है, अगर हम अपने कलम का इस्तेमाल करें तब। हम क्या लिखते हैं बेटे, हम गजब का लिखते हैं। अगर हम कुछ करना चाहें और किसी प्रकाशक के लिए लिखने लगें तो दो हज़ार रुपये महीना यहाँ घर बैठे दे जाएगा। लेकिन बेटे, हमने गरीबी की ज़िंदगी जी। क्यों? दो हज़ार रुपये में हमने क्यों ज़िंदगी जी? एक एक पैसा हमने ये समझ कर रखा कि ये कितना कीमती है। हम अपने लिए आवश्यक कामों में, विलासिता में और दूसरी फिजूल खर्ची में खर्च कर दें, उसकी अपेक्षा ये पैसा कहाँ खर्च हो सकता है, इसका क्या उपयोग हो सकता है, उसको प्राथमिकता दें। हमारी अक्ल ने ये अध्यात्म हमारे ऊपर लाद दिया। आज के लिए।